आ, आने वाले सभी अधिवक्ता बंधुओं का इसमें सहयोग करें, अन्यथा अधिवक्ता सड़क पर आएंगे और सड़क पर आने के बाद अगर न्याय पर जो लिया रखा गया था उसी के आधार पर 17,500 की जगह 30,000 रुपये की जो आजीवन शुल्क निधि है उसी का अनुमोदन कर कर हमारे प्रदेश के आचार्य निश्चित तौर पर मेरा ये मानना है कि हमारे
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination.
Admissions open from pre-nursery to 9th.
को विदित है कि गत दिनों में राजस्थान विधानसभा के अंदर एक 2020 का विधेयक संख्या 8 पारित हुआ है और उस विधेयक संख्या 8 के अंदर आम जो अधिवक्तागण हैं प्रदेश के, उनके अंदर किसी प्रकार का असमंजस पैदा किया जाना किया जा रहा है और एक षड्यंत्र के रूप में इस संशोधन बिल में जो पारित चीज़ें हुई है उसका उसको कहीं ओवर सबसाइड करके कोई और और किसी प्रकार का पारित किया गया। जैसे मैं आपको निवेदन कर दूं कि ये मेरे हाथ में जो बिल की कॉपी है, ये कॉपी सदन के पटल पर रखी गई थी और इस इस बिल के तहत ये लिखा गया राजस्थान अधिवक्ता कल्याण निधि संशोधन बिल 2020। इस बिल के अगर पैरा नंबर दो, पेज नंबर दो का पैरा नंबर अगर पहला हम पढ़ते हैं तो बार काउंसिल ऑफ राजस्थान द्वारा जो प्रस्तावित है उसके तहत जो आजीवन सदस्यता शुल्क है वो 17,500 से बढ़ा के 30,000 रुपये किए जाने की अनुशंसा की गई है और यही बिल सदन के पटल पर रखा गया और इसी पर चर्चा हुई है, जिसमें कुछ विधायकों ने, भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने शायद इसका वॉकआउट भी किया था, मेरी जानकारी के अनुसार यही है। और ऐसे में इसके अंदर अगर किसी प्रकार का संशोधन किया जाना है तो उसका एक निश्चित फॉर्मेट है विधानसभा के अंदर कि कोई मानद सदस्य उसमें से खड़ा हो, उसके बाद वो संशोधन का बिल पे, संशोधन के लिए बिल पे, मतलब वो उसके लिए रीज़न पेश करे कि इसके अंदर पंद्रह तीस हज़ार से एक लाख रुपया किया जाना चाहिए और एक लाख रुपए करने के बाद उस पर भी विस्तृत मानद सदस्यों की चर्चा होगी कि एक लाख क्यों किया जाए। और वो एक लाख चर्चा करने के बाद जब प्रभारी मंत्री जो भी इसके जो शांति धारीवाल जी जो प्रभारी मंत्री हैं, अगर वो इसके ऊपर अनुशंसा करते हुए इसका अनुमोदन करते हैं, तब जाके ये अनुमोदन सदन के अध्यक्ष के पास जाता है और अध्यक्ष उसके अंदर संशोधन करके माननीय गवर्नर साहब के पास अप्रूवल के लिए भेजते हैं। लेकिन इस प्रकार का कोई, कोई भी किसी इस प्रकार का कोई भी स्टेप सरकार ने नहीं फॉलो किया है और जो सदन में पेश हुआ उसको संशोधित रूप से एक लाख रुपए करके भेज दिया। और आज की तारीख में ये एक वकालतनामे पे भी लागू होता है, वकालतनामे के भी इसके अंदर संशोधन है कि पंद्रह पच्चीस रुपये से पचास रुपये किया जाए और ये सीधा सीधा ये सौ रुपये कर दिया। तो ये जो आम जनता के ऊपर जो सरकार एक तरीके का बोझ डालना चाह रही है, निश्चित तौर पर मेरा ये मानना है कि हमारे बार काउंसिल ऑफ राजस्थान के कुछ सदस्य जो सरकार के अंदर अपना निजी हित रखते हैं, मेरा आरोप भी है ये कि अपने सरकार के अंदर निजी हित रखते हैं, उनके द्वारा असंवैधानिक रूप से इसके अंदर चेंज करके इस प्रकार का एक षड्यंत्र रचा गया है और आम हमारे आम अधिवक्ता बंधुओं के ऊपर एक आर्थिक बोझ डालने की स्थिति गई है। इसलिए मैं आपके माध्यम से सरकार से भी निवेदन करना चाहता हूँ, विधानसभा अध्यक्ष जो अपने आप में एक बहुत पूर्ण व्यक्ति हैं, मैं उनसे भी निवेदन करना चाहता हूँ कि इस विधेयक के पारित करने, इस जो संशोधन बिल है इसका पारित होने से पहले की प्रक्रिया नहीं अपनाई गई है और इस प्रक्रिया के तहत जो जो सदन के पटल पर जो लिया रखा गया था उसी के आधार पर सत्रह हज़ार पाँच सौ की जगह तीस हज़ार रुपये की जो आजीवन शुल्क निधि है उसी का अनुमोदन कर कर हमारे प्रदेश के आ, आने वाले सभी अधिवक्ता बंधुओं का आ, इसमें सहयोग करें। अन्यथा अधिवक्ता सड़क पर आएंगे और सड़क पर आने के बाद अगर न्याय मांगने के लिए अगर हम न्याय दिला सकते हैं तो अपने न्याय के लिए लड़ भी सकते हैं और आखिरी स्थिति तक सरकार से ईंट से ईंट अगर हमें बजानी पड़े तो हम वो ईंट से ईंट बजाने के लिए भी तैयार रहेंगे।